इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप अपने अवचेतन मन की शक्ति का कैसे उपयोग कर सकते हैं। चैप्टर 3, आपके अवचेतन मन की चमत्कारी शक्ति। आपके अवचेतन मन की शक्ति बहुत बड़ी है। यह आपको प्रेरित करती है, यह आपका मार्गदर्शन करती है और यह आपको स्मृति के भंडार से नाम, तथ्य और दृश्य प्रकट करती है। आपका अवचेतन आपके दिल की धड़कन और रक्त के संचालन को नियंत्रित करता है। जब आप रोटी का एक टुकड़ा खाते हैं तो आपका अवचेतन मन उसे ऊर्जा, मांसपेशियों, हड्डी और रक्त में बदल देता है। यह प्रक्रिया पृथ्वी पर चलने वाले सबसे बुद्धिमान व्यक्ति के सोच से भी परे है। आपका अवचेतन मन आपके शरीर की सभी महत्वपूर्ण प्रक्रियाओं और कार्यों को नियंत्रित करता है और सभी समस्याओं का उत्तर जानता है। आपका अवचेतन मन कभी नहीं सोता, कभी आराम नहीं करता, यह हमेशा काम पर रहता है। आप सोने से पहले अपने अवचेतन को स्पष्ट रूप से यह बताकर अपने अवचेतन की चमत्कारी कार्य शक्ति की उपयोग कर सकते हैं कि आप एक निश्चित विशिष्ट कार्य को पूरा करना चाहते हैं। आपको यह जानकर प्रसन्नता होगी कि आपकी भीतर की ताकतें मुक्त हो जाएंगी, जिससे वंचित परिणाम प्राप्त होंगे। यहाँ शक्ति और ज्ञान का एक स्रोत है जो आपको सर्वशक्तिमान या उस शक्ति से संपर्क में रखता है जो दुनिया को चलाती है, ग्रहों को उनके पाठ्यक्रम में मार्गदर्शन करती है और सूर्य के चमकने का कारण बनती है। आपका अवचेतन मन आपके आदर्शों, आकांक्षाओं और परोपकारी आग्रहों का स्रोत है। अवचेतन मन के माध्यम से ही शेक्सपियर ने औसत आदमी के ज़िंदगी में छुपे महान सत्य को महसूस किया। निसंदेह ही यह उनके अवचेतन मन की प्रक्रिया थी जिसने ग्रीक मूर्तिकार फिडियस को संगमरमर और कांस्य में सुंदरता, व्यवस्था, समरूपता और अनुपातता को चित्रित करने का कारण बना दिया। इसने इटालवी कलाकार राफेल को मडोना और लुडविग वैन बीथोवन को सिम्फनी बनाने में सक्षम बनाया। 1955 में मैंने योगवन विश्वविद्यालय, ऋषिकेश, भारत में व्याख्यान दिया और यहाँ मैंने बॉम्बे के एक विजिटिंग सर्जन के साथ बातचीत की। उन्होंने मुझे Scotch surgeon doctor James Astell के बारे में बताया, जिन्होंने ईथर या एनेस्थेसिया के अन्य आधुनिक तरीकों की खोज से पहले ही बंगाल में काम किया था। 1843 और 1846 के बीच में डॉक्टर एस्टेल ने सभी प्रकार के लगभग 400 प्रमुख ऑपरेशन किए, जैसे कि विच्छेदन, ट्यूमर को हटाने और कैंसर के विकास के साथ ही आँख, कान और गले पर ऑपरेशन।
सभी ऑपरेशन मानसिक संज्ञाहरण के तहत ही किए गए थे। ऋषिकेश के भारतीय डॉक्टर ने मुझे बताया कि डॉक्टर एस्टेल द्वारा संचालित रोगियों के पोस्ट ऑपरेशन में डेथ केसेस बहुत ही कम थे, केवल एक प्रतिशत। मरीजों को कोई दर्द नहीं हुआ और ऑपरेशन के दौरान कोई मौत नहीं हुई। डॉक्टर एस्टेल ने अपने सभी रोगियों के अवचेतन मन को सुझाव दिया जो एक कृत्रिम निद्रावस्था में थे। निद्रावस्था में किसी को संक्रमण या सेप्टिक स्थिति विकसित नहीं हुई। आपको यह याद रखना चाहिए कि यह घटना लुइस पाश्चर, जोसेफ लिस्टर और अन्य लोगों से पहले की है, जिन्होंने रोग के जीवाणु उत्पत्ति और असंक्रमित उपकरणों और विशिष्ट जीवों के कारण संक्रमण की कारणों की इशारा किया था। इसी भारतीय सर्जन ने कहा कि कम डेथ रेट का कारण निस्संदेह ही उनका अपने रोगियों को अवचेतन मन में सुझाव देना था। यह आश्चर्यजनक है जब आप कल्पना करते हैं कि कैसे 120 साल पहले एक सर्जन ने अवचेतन मन की चमत्कारी शक्तियों का खोज की थी। आपके भीतर एक शक्ति और बुद्धि है जो आपकी बुद्धि से कहीं अधिक है, जिससे आप सभी के चमत्कारों पर आश्चर्यचकित हो जाते हो। यह सभी अनुभव आपको आनंदित करते हैं और आपके अवचेतन मन की चमत्कारी कार्य शक्ति में विश्वास करते हैं। आपका अवचेतन आपके जीवन की पुस्तक है। जो भी विचार, विश्वास, राय, सिद्धांत या हठधर्मिता आप अपने अवचेतन मन पर लिखते, व्यक्त करते या प्रभावित करते हैं, आप उन्हें परिस्थितियों और घटनाओं के वस्तुनिष्ठ अभिव्यक्ति के रूप में अनुभव करेंगे। आप जो अंदर से लिखते हैं वह आपको बाहर से अनुभव होता है। आपके जीवन के दो पहलू हैं, उद्देश्य और व्यक्तिपरक, और दृश्य और अदृश्य, विचार और उसकी अभिव्यक्ति। आपका मस्तिष्क आपके विचार को ग्रहण करता है जो आपके चेतन तर्क मन का अंग है। जब आपका चेतन या तर्कसंगत मन विचार को पूरी तरह से स्वीकार कर लेता है तो इसे सौरजाल में भेज दिया जाता है, जिसे आपके दिमाग का मस्तिष्क भी कहा जाता है, जहां ये मांस बन जाता है और आपके अनुभव में प्रकट होता है। जैसा कि पहले बताया गया है, आपका अवचेतन मन बहस नहीं कर सकता। यह केवल उसी पे कार्य करता है जो आप इस पर लिखते हैं। यह आपके निर्दय या चेतन मन के निष्कर्षों को अंतिम मानता है। इसलिए तुम हमेशा जीवन की किताब पर लिख रहे हो, क्योंकि तुम्हारे विचार ही तुम्हारे अनुभव बन जाते हैं। अमेरिकी निबंधकार रैल्फ वाल्डो इमर्सन ने कहा था, मनुष्य वो है जो वह दिन भर सोचता है। अवचेतन में जो प्रभावित होता है वह व्यक्त होता है। अमेरिकी मनोविज्ञान के जनक विलियम जेम्स ने कहा था कि दुनिया को हिलाने की शक्ति आपके अवचेतन मन में है।
आपका अवचेतन मन अनंत बुद्धि और असीम ज्ञान का भंडार है। यह छुपे हुए झरने से पोषित होता है और इसे जीवन का नियम कहा जाता है। आप अपने अवचेतन पर जो प्रभाव डालते हैं, वह इसे प्राप्त करने के लिए स्वर्ग और पृथ्वी को हिला देगा। इसलिए आपको इसे सही विचारों और रचनात्मक विचारों से प्रभावित करना चाहिए। दुनिया में इतनी अराजकता और दुख का कारण यह है कि लोग अपने चेतन और अवचेतन मन की बातों को नहीं समझते हैं। जब ये दोनों सिद्धांत एक साथ शांति से काम करते हैं तो आपका स्वस्थ, खुशी और आनंद का एहसास होता है। जब चेतन और अवचेतन एक साथ सामंजस्य और शांति से काम करते हैं तो कोई बीमारी या कला नहीं होती है। हामेस का मकबरा बड़ी उम्मीद और आश्चर्य की भावना से खोला गया था, क्योंकि लोगों का मानना था कि इसमें युगों का सबसे बड़ा रहस्य निश्चित है। रहस्य यह कथन था कि जैसा भीतर वैसा ही बाहर, जैसा ऊपर है उतना ही नीचे है। दूसरे शब्दों में, जो कुछ भी प्रभावित होता है, आपका अवचेतन मन अंतरिक्ष की स्क्रीन पर उसे व्यक्त करता है। मूसा, यशायाह, जीसस, बुद्धा, ज़ोरोस्टर और युगों के सबसे प्रबुद्ध संतों द्वारा इसी सत्य की घोषणा की गई थी, जिसे आप व्यक्तिपरक रूप से सत्य मानते हैं। मोशन एंड इमोशन में बैलेंस होना चाहिए, जैसा स्वर्ग में वैसा ही पृथ्वी पर। यह जीवन का महान नियम है। स्वर्ग से तात्पर्य है कि आपका मन और पृथ्वी से आपके शरीर और वातावरण। आप पूरी प्रकृति में law of action and reaction of rest and motion को पाएंगे। इन दोनों में संतुलन होना चाहिए, तभी सामंजस्य और संतुलन होगा। आप यहाँ जीवन सिद्धांत को अपने माध्यम से लयबद्ध और सामंजस्यपूर्ण ढंग से बहने देने के लिए हैं। आपकी सारी निराशा अधूरी इच्छा का कारण होती है। यदि आप नकारात्मक, विनाशकारी और शातिर तरीके से सोचते हैं तो ये विचार विनाशकारी भावनाएं उत्पन्न करते हैं जिन्हें व्यक्त किया जाना चाहिए और एक आउटलेट खोजा जाना चाहिए। ये भावनाएं एक नकारात्मक प्रकृति के होने के कारण अक्सर अल्सर, हृदय की परेशानी, तनाव और चिंता के रूप में व्यक्त की जाती हैं। अब अपने बारे में आपका क्या विचार या भावना है? आपका अस्तित्व का प्रत्येक भाग उस विचार को व्यक्त करता है। आपकी जीवन शक्ति, शरीर, वित्तीय स्थिति, मित्र और सामाजिक स्थिति आपके स्वयं के विचार का एक आदर्श प्रतिबिंब है। आपके अवचेतन मन में क्या प्रभावित होता है और जो आपके जीवन के सभी चरणों में व्यक्त होता है, इसका वास्तविक अर्थ यही है। हम अपने आप को नकारात्मक विचारों से घायल करते हैं जिनका हम मनोरंजन करते हैं।
आपने कितनी बार क्रोधित, भयभीत, ईर्ष्यालु या प्रतिरोधी होकर स्वयं को घायल किया है? ये वो जहर है जो आपके अवचेतन मन में प्रवेश कर जाते हैं। आप इन नकारात्मक प्रवृत्तियों के साथ पैदा नहीं हुए हैं। अपने अवचेतन मन को जीवन देने वाले विचारों को खिलाओ और आप उसमें दर्ज सभी नकारात्मक पैटर्न को मिटा देंगे। जैसे जैसे आप ऐसा करते रहेंगे, सारा अतीत मिटा दिया जाएगा और फिर याद नहीं किया जाएगा। जब आप जाग रहे होते हैं या अपने बिस्तर पर गहरी नींद में सो रहे होते हैं तो आपके अवचेतन मन की निरंतर अधक क्रिया आपके अवचेतन मन को सहायता के बिना आपके शरीर के सभी महत्वपूर्ण कार्य को नियंत्रित करती है। उदाहरण के लिए, जब आप सो रहे होते हैं तो आपका दिल लयबद्ध रूप से धड़कता है, आपके फेफड़े आराम नहीं करते हैं और सांस लेने और छोड़ने की प्रक्रिया, जिससे आपका रक्त ताज़ी हवा को अवशोषित करता है, ठीक वैसे ही चलता है जैसे आप जाग रहे होते हैं। आपका अवचेतन आपकी पाचन प्रक्रियाओं और ग्रंथियों के स्राव के साथ साथ आपके शरीर के अन्य सभी रहस्यमय कार्यों को नियंत्रित करता है। आपके चेहरे पर बाल बढ़ते रहते हैं, चाहे आप सो रहे हो या जाग रहे हो। वैज्ञानिक हमें बताते हैं कि जागने के समय की तुलना में नींद के दौरान त्वचा बहुत अधिक पसीना स्वतंत्र करती है। धन्यवाद।